नमस्कार, Chanakya और leadership इस वीडियो सीरीज में आपका स्वागत है। आज Chanakya और चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में बात करेंगे, जिन्होंने इस लीडर का निर्माण किया था, यानी चंद्रगुप्त मौर्य का। इस विषय के ऊपर बात करेंगे। हम भी एज ए लीडर हमारे ऑफिस में हमेशा सोचते रहते हैं कि मैं किसको लीडर बनाऊं, मेरे ऑफिस में कौन लीडर बन सकता है, who can become that leader जो कंपनी को आगे बढ़ाएगा, कंपनी को बड़ा करेगा। सोचते कि नहीं? तो अगर आप भी इस तरीके से सोचते हो और समझ में नहीं आता कि कैसे लीडर्स को चुनना है, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज के वीडियो में देखते हैं Chanakya ने उस समय पर क्या किया था when he wanted to create a leader. देखिए, as discussed, Chanakya was a great guru, बहुत बड़े गुरु थे, बहुत अच्छे गुरु थे। He was a great teacher. और उस ज़माने में जब राष्ट्र निर्माण का उन्होंने शपथ लिया था, उन्होंने सोचा था कि अभी मैं राष्ट्र को निर्माण करूंगा। उन्होंने देखा कि he needs a king, he needs a powerful king जो इसको रूल करेगा और सारे देश को इकट्ठा आगे बढ़ाएगा, पावरफुल नेशन की तरफ, अ, इस देश को लेके जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम क्या था हमारे देश में, हमारा देश एक्चुअली बहुत बढ़ चुका था। 16 किंगडम्स में ये देश डिवाइडेड था और सबका ना एक दूसरे से झगड़ा था। अ, आप भी देखिए ना आपके ऑफिस में भी कैसा होता है, आप कुछ गोल सेटिंग करते हैं और टीम फॉर्मेशन का काम करते हैं, लेकिन आपको समझ में आता है कि टीम में ही बहुत ज़्यादा झगड़ा है। और एक टीम, अ, बनाने में, एक नेशन को बनाने में, एक कंपनी को बनाने में बहुत ज़रूरी है सब मेंबर्स ने एक प्लेटफॉर्म पर आना, एक गोल के लिए काम करना, ये बहुत ज़रूरी है। और ये सब करने के लिए we need a proper leader, right? तो उन्होंने खोजना स्टार्ट कर दिया, सर्च करना स्टार्ट कर दिया और एक उनके दिमाग में एक चीज़, अ, फिक्स थी कि उनको यंग लीडर चाहिए, क्योंकि अगर हम किसी यंग लीडर को ट्रेन करेंगे तो हमारे पास वो 30-40 साल का एक्स्ट्रा समय रहता है हमेशा। तो उन्होंने खोजना स्टार्ट कर दिया, इधर उधर देखा, हर गांव में जाने लगे, बच्चों को देखने लगे कि कौन एग्जैक्टली अच्छा लीडर बन सकता है। तो एक दिन वो गाँव में गए और एक बच्चे को देखा जो वहाँ पर खेल रहा था और कुछ, अ, वहाँ पर नाटक चल रहा था, जहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य, अ, एक, अ, जज के तौर पर उस नाटक में काम कर रहे थे। और उन, वो क्या कर रहे थे, वो नाटक में ना, अ, न्याय देने का काम कर रहे थे, जहाँ पर वो लोग आते थे उस कोर्ट में और वो न्याय देने की कोशिश कर रहे थे। ये देखकर Chanakya बड़े इंप्रेस हो गए और उन्होंने देखा कि ये बच्चा, ये लड़का बहुत अच्छा लीडर बन सकता है। उनको चंद्रगुप्त में वो leadership की क्वालिटीज़ दिखाई दी। उनको लगा कि यार ये बच्चा आगे जाके बहुत अच्छा लीडर बन सकता है। अगर आप देखोगे चंद्रगुप्त मौर्य का बैकग्राउंड, वो एक मामूली लड़का गरीब घर से था, उनको कुछ भी नहीं पता था कि उनके अंदर भी leadership की, अ, क्वालिटीज़ है। लेकिन Chanakya was very good, very sharp at finding the leaders, finding the talent. उनको पता रहता था कि किसमें वो टैलेंट है। आप भी अगर एज ए लीडर काम करते हैं, आपको पता होना चाहिए कि कौन अच्छा लीडर बन सकता है। तो फिर क्या था, जब उन्होंने रियलाइज़ किया कि चंद्रगुप्त में वो क्वालिटीज़ है, वो उनके माँ के पास चले गए और उनको बताने लगे कि आपके बच्चे को मैं लेके जाता हूँ और इसको एक बड़ा सम्राट बना दूंगा। जैसे ही माँ ने ये सुना, बहुत ज़्यादा वो डर गई। उसको लगा ये कौन पंडित आया है, कौन ब्राह्मण है जो इसको लेके जा रहा है और पता नहीं अच्छा है बुरा है। लेकिन कुछ टाइम कन्विंस करने के बाद Chanakya ने कन्विंस किया तो माता मान गई और बोली बच्चे को लेके जाओ। और फिर उनको लेके जाने के बाद उनका ट्रेनिंग स्टार्ट हुआ और अल्टीमेटली उनको डेवलप किया गया और ultimately he became that king Chandragupta Maurya the king. और आप देखिए आपके ऑफिस में भी ना leadership को डेवलप किया जा सकता है। अगर आपको लगता है ये लड़का या लड़की या प्रोफेशनल leadership के लिए उपयुक्त है, उसको डेवलप किया जा सकता है, लेकिन ट्रेनिंग उसको देना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि without training leadership is very dangerous. अब देखिए क्रिकेट में भी अगर किसी को बैटिंग नहीं आती है तो he cannot become the captain of that team. उसको पहले बैटिंग आनी पड़ेगी। जिसको बैट ही पकड़ने नहीं आती, he cannot become the ultimate leader और the king और the captain. तो यहाँ देखिए दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है, दो चीज़ें हम लोगों को सीखने को मिलती है। एक तो काबिलियत होना और दूसरा ट्रेनिंग देना। काबिलियत और ट्रेनिंग, यानी पहले आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, खोजना पड़ेगा कि कौन एग्जैक्टली बन सकता है ए लीडर। जैसे ही Chanakya ने आइडेंटिफाई किया कि चंद्रगुप्त लीडर बन सकते हैं, लेकिन इस समय देखिए ये तो आइडेंटिफिकेशन ही फिफ्टी परसेंट प्रोसेस है, ये तो अभी बच्चा है, अभी तो ये छोटा सा सीड है, पेड़ नहीं है, ट्री नहीं है, यानी ये बच्चा है, एक्चुअल लीडर अभी किंग नहीं है। तो आइडेंटिफिकेशन एक प्रोसेस है और उसके बाद उनको लेके गए और वो सीड को कन्वर्ट किया ट्री में, वो बच्चे को कन्वर्ट किया किंग में, यानी ट्रेनिंग, यानी उसको डेवलप करना, ये प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको भी आपके ऑफिस में ये दो स्टेप्स इंपॉर्टेंट है, ये जानना होगा। If you are looking for a Chandragupta, आपके ऑफिस में अगर किसी को चंद्रगुप्त बनाना है तो पहले पहचानो कौन बन सकता है और उसके बाद उसको डिटेल ट्रेनिंग देना बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी सिलेक्शन और ट्रेनिंग, ये दो चीज़ें आप करोगे तो डेफिनेटली leadership के क्वालिटीज़ डेवलप किए जा सकते हैं। तो आज का कंक्लूजन यही है, जैसे हमारे Chanakya ने उस समय चंद्रगुप्त को खोज के निकाला, आइडेंटिफाई किया, उसको ट्रेनिंग दिया, उसी प्रकार से आपके कंपनी में, आपके ऑफिस में भी आपको आइडेंटिफाई करना है कौन लीडर बन सकता है और उसको पिक कीजिए और उसके ऊपर काम कीजिए, उसके ऊपर ट्रेनिंग कीजिए, because without training leadership is very dangerous. सीधा उसके हाथ में सब कुछ थमा मत दीजिए, उसको ट्रेनिंग दे के उसको सारी चीज़ें थमानी है और ये करोगे तो वो एक अच्छा लीडर बनेगा, जस्ट लाइक चंद्रगुप्त मौर्य।